इंडिया अलायंस वोट देंगे और रोजगार पे वोट देंगे। है कि इनकी सरकार जाएगी, इस बार जाने वाली है।
मोदी जो झूठ बोल रहे हैं लोग उसको भी सही मान जा रहे हैं, तो वो भी इसका मतलब जादू तभी तो उनका घर, उनका रोजगार, वो सब मोदी जी ले लें खुद, और उनको सिर्फ 5 किलो राशन दे दें। भाई वही तो सब जादू है। जादू एक चीज का थोड़ी होता है। अभी बहुत बड़े बड़े जादू लोगों को देखने को मिलेंगे, समझ लीजिए आप।
किस कार्य पर वोट देंगे?
इंडिया अलायंस वोट देंगे और रोजगार पे वोट देंगे।
रोजगार नहीं मिल रहा है आपको, 1 करोड़ रोजगार तो दिया गया।
कहाँ दिया गया है? कहीं नहीं दिया गया है।
क्या बदलाव चाहते हैं आप युवा के लिए?
वही रोजगार सबसे बड़ा मुद्दा यही है इस बार।
बाकी देश के विकास का क्या?
देश का विकास क्या हो रहा है वो सब जान ही रहे हैं,
कार्य अच्छा नहीं कर रही बीजेपी।
एकदम नहीं कर रही है।
रोडें बन रही हैं, किसानों को मिल रही इतनी योजनाएं, महिलाओं को मिल रही योजनाएं,
किसान तो एक साल से सड़क पे था, 3 काले कानून लाया था, यही सरकार लाई थी भाजपा की, जो इसमें केंद्र में थी। एक साल तक बैठे रहे, लगभग 700 से 1000 किसान मर गए, तब जाकर काला कानून वापस लिया गया।
तो क्या बदलाव चाहते हैं आप?
बदलाव यही चाहते हैं कि इनकी सरकार जाएगी, इस बार जाने वाली है,
क्या आपको लगता है जो दूसरी सरकार आएगी वो कार्य करेगी?
एकदम एकदम करेगी।
जो 10 साल से वो कार्य नहीं कर रही।
करी नहीं कुछ, कहाँ कर रही है?
आप केवल रोजगार की बात कर रहे हैं, देश के विकास की बात।
वही जरूरत है ना, वही तो जरूरत है, उसी की जरूरत है।
लोन तो दिया जा रहा है ना युवा को बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, बिजनेस स्टार्ट करने के लिए
क्या लोन से अच्छा आप रोजगार दे दे, लोन की आवश्यकता ही क्या है?
आप सिर्फ रोजगार चाहते हैं। क्या है मोदी जी
एकदम।
मोदी जी जादूगर हैं।
बताइए,
जादूगर ना होते, सोचिए जब मोदी जी की गलत बातों को लोग सही मान रहे हैं तो जादूगर ही तो हुए। मोदी जो झूठ बोल रहे हैं लोग उसको भी सही मान जा रहे हैं, तो वो भी इसका मतलब जादू तभी तो। और हमारी जो एक पर्सनल हमारी एक ख्वाहिश है, हमारी इच्छा है कि जो लोग चाह रहे हैं कि मोदी जी आ जाएं, हम भी चाह रहे हैं मोदी जी आ जाएं, ठीक, लेकिन जो है उनका घर, उनका रोजगार, वो सब मोदी जी ले लें खुद, और उनको सिर्फ 5 किलो राशन दे दें, तब भी वो लोग, बता दी जादू का असर बता रहे हैं, तब भी वो लोग मोदी जी का समर्थन ही करेंगे।
कार्य भी तो कर रही ना सर।
कौन? अरे तो भैया तभी तो कह रहे हैं भाई, वही तो सब जादू है। जादू एक चीज का थोड़ी होता है।
60 साल से कांग्रेस थी, उसने कोई जादू नहीं किया क्या?
किसने?
कांग्रेस थी ना।
अरे जादूगर होती तो आज जो है ये हालत थोड़ी होती। अगर वो जादूगर होती तो सरकार थोड़ी जाती कि झूठे प्रोपेगेंडे पे सरकार चली गई कांग्रेस की अन्ना आंदोलन में। अगर जो है अगर वो जादूगर होती तो सरकार जाती? बताइए आप हमारे सवाल जवाब दीजिए। हमारा कहना ये है सरकार मोदी जी की आनी चाहिए, कम से कम 10 साल और। भाई जादू तभी तो चल रहा है, ऐसे थोड़ी चल रहा है।
भाई जब लोग झूठ बात का विश्वास करने लगे तो इसका मतलब जादू बहुत तगड़ा है। और ये जादू जो है ना, ये 10 साल और जब शासन रहेगा ना, तो उसके बाद ये जादू थोड़ा सा जो है मतलब लोग,
तो कांग्रेस आ जाएगी तो ऐसा नहीं होगा,
अरे कांग्रेस आएगी तब ना, कांग्रेस आने कहाँ जा रही भाई, ये थोड़ी कह रहे कांग्रेस आ जाएगी, आएगी नहीं ना वो।
और आ गई तो? आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? आपको इतना विश्वास क्यों है?
अरे भैया जादू बहुत बड़ी चीज़ होती है, जान लीजिए, पूरे सारी चीज़ अपने बस में कर लीजिए आप, जादू यही होता है ना, सारी चीज़ अपने बस में कर लीजिए।
पूरी जनता तो नहीं कह रही ना बीजेपी आएगी, क्या सब पे जादू नहीं चल पा रहा है?
अरे जनता कहाँ है, जनता बची क्या? आपको लग रहा है जनता है देश में? भैया हम किसी पार्टी कार्यकर्ता हैं, हम किसी पार्टी कार्यकर्ता हैं भाई, किसी पार्टी कार्यकर्ता हैं, ठीक है ना।
तो वोट कौन देगा उनको?
आप जो है किसी के सपोर्टर चैनल हैं, फला फला चैनल किसी का सपोर्टर, तो जनता और वो सब खत्म हो चुका है, जनता नहीं है, जान लीजिए आप। अगर किसी को लग रहा है कि जनता बची है तो जनता नहीं है, सब पार्टी कार्यकर्ता बन चुके हैं, ठीक है ना। अगर जब तक हम लोग सही को सही और गलत को गलत नहीं कहेंगे तब तक हम जनता गिनती हमको गिनना ही नहीं चाहिए। सीधी सी
अच्छा, क्या ओपिनियन आप देना चाहते हैं कि इस बार वोट से पहले जनता क्या देखे?
वोट के पहले कुछ मत देखे, सिर्फ जाके वोट दे दे बस, पहले वोट तो दे। लोग वोट ही डालने नहीं जाते, ये भी बहुत बड़ा हुआ है, बताइए 50% 55%। अब आप बताइए, देश में पहली बार ये बताइए, जब चुनाव होता है, शाम को चुनाव हो गया, शाम को चुनाव होने के कितनी देर बाद जो आंकड़े आ जाते थे कि कितना परसेंटेज चुनाव हुआ, बताइए आप, आपको है कुछ आइडिया? बताइए, हम आपसे सवाल पूछ रहे हैं, कितनी देर बाद आंकड़े आ जाते थे? घंटे 2 घंटे बाद सारा डिक्लेयर हो जाता है कि फला जगह, मतलब बूथ वाइज सारा डिक्लेरेशन होता था कि इतने परसेंटेज वोट पड़ा। आज का कुछ पता है आपको कितने दिन बाद आंकड़े आ रहे हैं? ये आपने सुना नहीं सुना?
आप बताइए।
नहीं, आपने सुना नहीं सुना?
नहीं, आप बताइए,
आपने नहीं सुना? 11 दिन बाद आंकड़े आ रहे हैं। ये विकास है, हाँ जादू है।
क्यों इतना टाइम लग रहा है? क्यों इतना टाइम लग रहा
कैसे ये तो जादू है। उसके बाद लोग जो है, लोग समझ नहीं आ रहा क्या हो रहा है। बताइए सरकार किसी कैसे बन सकती है
है?
भाई?
कहने का मतलब सरकार बदलेगी?
जो इलेक्शन हुआ, मान लीजिए हम कह रहे हैं 10% वोट पड़े, आज पता चल रहा है 10% वोट पड़े, ठीक है ना। 11 दिन बाद पता चल रहा है वो 10 नहीं 15% पड़ा वोट। ये कहाँ से, मतलब बहुत बड़े जादूगर है मोदी जी। हमारे साथ मोदी जी ये 5 साल तो कम से कम आने चाहिए। हालांकि केजरीवाल ने बोल दिया है कि अगले साल उनको रिटायर कर दिया जाएगा, अब ये होगा कि नहीं होगा नहीं पता है।
नमस्कार, मैं हूं अहमद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।